नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान की यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं Nitin उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं कि हम लगातार UPTET SPECIAL CDP आपके बीच प्रोवाइड करा रहे हैं, लगातार प्रयास कर रहे हैं कि आपके लिए बेहतर करने का प्रयास किया जाए, लेकिन हम आप भी अपनी तरफ से हमारे लिए कुछ बेहतर करने का अगर प्रयास कर सकते हैं तो करिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आते हैं सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। ये हमारे हित की बात है और आपके हित की बात यह है कि हम लगातार आपके लिए सीडीपी की क्लासेज मुहैया करा रहे हैं। निश्चित तौर पे मैं बता दूं, ये क्लासेज पूर्णतः आपके UPTET SPECIAL को लेकर के टारगेटेड है। अगर पूरी क्लास आप करते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो निश्चित तौर पे आप जो है 25 प्रश्न यहीं व्हाइट बोर्ड से देखेंगे, ये दावा करता हूं, ठीक है। और भी कुछ लोग कह रहे थे नोट्स के लिए, तो नोट्स मैंने लॉन्च कर दिया है, पार्ट वाइज नोट्स अभी सीडीपी के आपके पास पहुंच रहे हैं। तो आप सभी लोग अगर नोट्स के लिए चाहते हैं हमसे जुड़ने के लिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है और उसका कमेंट बॉक्स में भी लिंक पिन कर दिया गया है, आप वहां से नोट्स को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको नोट्स क्रम वाइज मिलेंगे, पार्ट वाइज मिलेंगे, पर डे आपको पढ़ना है। उसके बाद जब पूरे नोट्स पूरे हो जाएंगे तो आपको जो है कंबाइंड मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं मित्रों। यह जो है सीडीपी का हो सकता है 25वीं या 26वीं क्लास हो। इसमें जो है आपने एक क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था मोटिवेशन और अधिगम, अभिप्रेरणा एवं अधिगम। इसके बाद आज मैं बताता हूं मैस्लो साहब ने भी एक सिद्धांत दिया था अभिप्रेरणा को लेकर के। मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं अभिप्रेरणा क्या होता है, मोटिवेशन क्या होता है। किसी कार्य को करने के लिए जब हम जो है प्रेरित होते हैं वह वह कहलाती है मोटिवेशन। या कोई टारगेट आपको मिल जाए, उस टारगेट को प्राप्त करने के लिए आप ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं, तो क्यों सक्रिय होते हैं? मोटिवेशन के कारण ही सक्रिय होते हैं। जब आपको आवश्यकता पड़ती है तो आवश्यकता पड़ने के बाद ही आप जो है कार्य करना प्रारंभ करते हैं। वो जो कार्य करना प्रारंभ करते हैं वो मोटिवेशन कहलाता है। मित्रों, अभिप्रेरणा का ही एक सिद्धांत है जिसे हम अब्राहम मैस्लो का सिद्धांत बोलते हैं। इनके सिद्धांत को कहा जाता है अब्राहम मैस्लो की आवश्यकता एवं पदानुक्रम का सिद्धांत। मित्रों, अब्राहम मैस्लो साहब ने बताया कि जैसे जैसे मनुष्य की आवश्यकता होती है वह एक क्रम के अनुसार होती है। पहले, पहले क्रम को प्राप्त करता है, उस जरूरतों को पूरा करता है, उसके बाद दूसरे पड़ाव की तरफ बढ़ता है। इसी तरीके से मनुष्य अपने जीवन में पांच प्रकार के पड़ाव को पार करते हुए अभिप्रेरित होता रहता है। चलिए आगे बात करते हैं मित्रों, अब्राहम हेराल्ड मैस्लो का जो निवास स्थान था, यूं कहे तो कहाँ के निवासी थे, तो अमेरिका के निवासी थे। यहाँ पर मैंने लिखा है मनुष्य कोई भी कार्य तभी करता है जब उसे आवश्यकता होती है और आवश्यकता के बाद ही कार्य प्रारंभ किए जाते हैं। आगे बात करते हैं मित्रों, अब्राहम हेराल्ड मैस्लो ने जो प्रसिद्ध दो पुस्तकें लिखी थी, उस पुस्तक जो इंपॉर्टेंट है परीक्षा में पूछा जाता है, एक पुस्तक है मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी, किसने लिखा है? तो मैस्लो साहब ने। एक पुस्तक लिखा है a theory of human motivation. ये पुस्तक जो है इसी पुस्तक में 1943 में यह, यह पुस्तक प्रकाशित हुई थी और इसी पुस्तक में जो है आवश्यकताओं के पदानुक्रम का सिद्धांत का विवरण दिया गया है।
ठीक है ना। आवश्यकताओं के पदानुक्रम के सिद्धांत का विवरण दिया गया है। अलग से यह सिद्धांत, अलग से अगर बात करें यह सिद्धांत अलग से कब प्रकाशित हुआ था, तो उन्नीस सौ चौवन में यह सिद्धांत जो है अलग से प्रकाशित किया गया था। और इस सिद्धांत में जो है उन्नीस सौ उनसठ में कुछ बदलाव किए गए थे, संशोधन किए गए थे, और संशोधन के बाद आपके बीच जो है यह सिद्धांत है। आगे बात करते हैं इस सिद्धांत के और क्या-क्या नाम है। इस सिद्धांत के और क्या-क्या नाम है ध्यान रख लीजिएगा। पदानुक्रमित आवश्यकता का सिद्धांत है, मांग आपूर्ति आवश्यकता का सिद्धांत है, नाभिकीय आवश्यकता का सिद्धांत है और मानवतावादी आवश्यकता का सिद्धांत है। ये चार, और इनके जो है सिद्धांत को आवश्यकता का सिद्धांत भी बोलते हैं, ठीक है। इनके सिद्धांत को आवश्यकता का सिद्धांत भी बोला जाता है। मित्रों, इन्होंने बताया कि जैसे जैसे मनुष्य की आयु बढ़ती है वैसे वैसे मनुष्य जो है अपनी एक एक आयु नहीं, आयु की बात ही नहीं किया है। उन्होंने कहा है कि जैसे जैसे मनुष्य ग्रोथ करता है, विकास करता है, उसकी एक न एक जरूरतें आती रहती है और उसी जरूरतों को लेकर के मनुष्य अपने मृत्यु पर्यंत मोटिवेट रहता है। बिना मोटिवेशन के आप कुछ भी नहीं प्राप्त कर सकते हैं। अभी बताते हैं मित्रों, इन्होंने जो है पांच प्रकार की आवश्यकता की बात कही है कि एक मनुष्य के जीवन में पांच प्रकार की आवश्यकताएं होती हैं और इन्हीं पांच प्रकार की आवश्यकताओं को पूरा पूरा करते करते मनुष्य अपने पूरे जीवन को खपा देता है और आखिरी जो पांचवी आवश्यकता है शायद ही कोई मनुष्य प्राप्त कर पाए, ठीक है। सबसे उच्च स्तर की जो आकांक्षा है, सबसे निम्न स्तर की जो जरूरत है, जो आवश्यकता आपकी सबसे निम्न स्तर की है, वो है फिजिकल जो जरूरतें होती है, शारीरिक जरूरतें। मित्रों, शारीरिक जरूरत सबको होती है और इसके लिए भी मोटिवेशन की जरूरत होती है। बिना मोटिवेशन के आप शारीरिक जरूरतों को भी नहीं पूरा कर सकते हैं। आपको एक टारगेट होता है कि हमें जो है, जैसे कि जो आपकी शारीरिक जरूरत, हमें भोजन चाहिए, भूख लगी है तो भोजन भी एक आपकी शारीरिक जरूरत है। हवा हुआ, बिना ऑक्सीजन के आप जीवित नहीं रख सकते हैं। पानी हुआ, नींद हुआ, भोजन हुआ और कामुकता जो सेक्स होता है, ये सभी चीज़ें जो है आपकी फिजिकल ज़रूरतें होती है, शारीरिक ज़रूरतें होती है। पहले क्रम में इन्होंने बताया कि शारीरिक ज़रूरत जो होती है इसकी आवश्यकता की पूर्ति मनुष्य की बेसिक आवश्यकता होती है। बिना इसकी आवश्यकता के मनुष्य आगे कार्य नहीं कर सकता। अगर आपको भोजन ना मिले तो आप आगे कल्पना ही नहीं कर सकते। जब आपकी जिंदगी, आपका शरीर ही इस धरा पे नहीं बचेगा तो आप करेंगे क्या? तो पहली आवश्यकता आपकी शारीरिक जरूरत होती है, आपकी फिजिकल जरूरत होती है। आगे बात करते हैं, जब इस जरूरत को हम पूरा कर लेते हैं, पहुंचते हैं मित्रों सुरक्षा की जरूरत पे। जब हमें भोजन प्राप्त हो जाता है, जब हमें जो है अपने जो शारीरिक जरूरतें हैं वो पूरी हो जाती हैं, तो हम सोचते हैं हमें सुरक्षा भी महसूस हो, क्योंकि बॉडी जो है इस धरा पे तभी रह पाएगी जब आप सुरक्षित रहेंगे। बॉडी को सुरक्षित रखने के लिए आप क्या करते क्या क्या है? आप शारीरिक सुरक्षा बीमा वगैरह कराते हैं कि जैसे अगर आप कमाई कर रहे हैं तो आपको लगता है कि अगर हम नहीं रहेंगे तो हमारे बच्चे कैसे रहेंगे, तो एल I C का बीमा कराते हैं, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी।
हालाँकि यह कुछ मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ एलआईसी को, वैसे मैं प्रमोशन लायक हूँ नहीं, लेकिन कह रहा हूँ कि जैसे कई कंपनियाँ ऐसी चलती हैं जो ज़िंदगी के साथ ज़िंदगी के बाद भी रहती हैं। आप पैसों को जमा करते हैं, आपके ना रहने के बाद आपका परिवार उसका उपभोग करता है। ऐसी शारीरिक ज़रूरतों के लिए आप पैसे जमा करते हैं। उसके बाद नौकरी की बात करते हैं मित्रों, शारीरिक सुरक्षा में ही आएगा नौकरी। अगर कोई ऐसा कोई व्यक्ति है जो चाहेगा कि उसे नौकरी ना मिले, हर कोई व्यक्ति नौकरी चाहता है, हर कोई व्यक्ति जो है संपत्ति की चाह रखता है, वह भी एक सुरक्षा होती है। बिना संपत्ति के आप जीवन में कुछ भी नहीं कर सकते, यह सुरक्षा की जरूरत में आता है। संपत्ति की बात करें, जितनी आप संपत्ति बनाना चाहते हैं सब जो है यहीं पर आता है। किसमें आता है? शारीरिक सुरक्षा में, सॉरी, सुरक्षा की जरूरतों में आता है। ठीक है, पहले आप शारीरिक सुरक्षा करते हैं, उसके बाद सुरक्षा की जो आपको जरूरत है वो पूरा करते हैं। ठीक है, उसके बाद यहीं पर जो है अपना मकान वगैरह बनाते हैं। ठीक है, मकान बनाते हैं। अगर आप जो है शौकीन हैं तो आप पिस्टल वगैरह भी इसी समय खरीदते हैं, शारीरिक सुरक्षा में ही, सुरक्षा की जरूरतों में ही, है ना। जब इस जरूरत को आप पूरा कर लेते हैं, तीसरे जरूरत पर पड़ते हैं, वो है संबंध और सामाजिक जरूरत। संबंध और शारीरिक जरूरत, सामाजिक जरूरत क्या है? जब आपको लगता है कि हम गाड़ी खरीद लिए, मकान खरीद लिए, हमारा एक बेसिक सा चीजें सब कुछ चलना लगा, चलने लगा। अभी वर्तमान के समय में आप नौकरी के लिए परिश्रम कर रहे हैं, अभी आपका खाना पानी अपने माता, आपके मम्मी पापा दे रहे हैं, आपका खाना पानी हो रहा है, बढ़िया से आप खा पी रहे हैं। अब दूसरी बात, आप दूसरे, दूसरे पड़ाव पर अभी आप पहुँचने वाले हैं, दूसरे पड़ाव पर अभी नौकरी की चाह कर, कर रहे होंगे, आप अपने मकान बनाना चाह रहे होंगे, आप फॉर्च्यूनर खरीदना चाह रहे होंगे, आप कोई अच्छा शौकीन है तो आपके बहुत सारी ज़रूरतें होती है, जिन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए आप लड़ाई लड़ रहे हैं, नौकरी है ना, दूसरी जरूरत पर है। जब ये चीज़ें पूरी हो जाती है तो आपको भी लगता है कि यार इतना बड़ा घर बना लिया, अब कोई घर में रहने वाला चाहिए ना, तो आप करते हैं शादी। ठीक है, संबंध बनाते हैं, शादी की जरूरतें होती है, संबंध बनाने की जरूरत। शादी ऐसा जरूरी नहीं कि शादी संबंध में आएगा, मित्र बनाते हैं तभी तो आपके, अभी अगर आपके पचास मित्र हैं, समझ लीजिए आप अपने टारगेट से बहुत पीछे, आपके अभी पचास मित्र नहीं होने चाहिए। शादी करते हैं, मित्र बनाते हैं, दोस्त बनाते हैं और एक परिवार की कल्पना करते हैं कि हम भी एक परिवार में जो है अपने आप को स्थापित कर पाएं। ठीक है, तो तीसरी जरूरत होती है सामाजिक संबंधों को बनाने के लिए। चौथी की बात करें मित्रों, जब आपके शादी वगैरह हो जाती है, बच्चे वगैरह हो जाते हैं और आप अपने जीवन में हर एक चीज़ को प्राप्त करने में आ, मतलब कि समर्थ हो जाते हैं, हर एक चीज़ प्राप्त कर लेते हैं, तो चौथे पर आपका आता है, चौथा और पांचवा को उच्च स्तर नाम दिया गया है। इस देखिए, पहला, दूसरा और तीसरे को हम निम्न स्तर का नाम दिए, हम नहीं, अब्राहम मैस्लो साहब। चौथे और पांचवें को उन्होंने कहा है यह जो है उच्च स्तर की आकांक्षाएँ होती हैं। पांचवें, चौथे पर हम आत्मसम्मान की कामना करते हैं। मित्रों, जब आपके पास जो है आपकी शारीरिक जरूरतें पूरी होने लगी, रोटी कपड़ा मकान की जो आपकी जरूरत है, सुरक्षा की जरूरत है, <coughs> वह पूरी होने लगे। तीसरे पर आपकी शादी वगैरह हो गई है, आपके दोस्त, आपके मित्र, आपके परिवार, आपकी सामाजिक जो संबंध है वो बेहतर हो गए हैं। तो आप अब क्या कामना करते हैं? आपके पास कुछ बचा है, आपके पास सब तो पूरा हो गया है। अब सोचते हैं कि आत्मसम्मान अब मुझे मिले, जहाँ जाऊँ वहाँ पर अपने व्यतीत के बारे में अपने आप को बता पाऊँ, अपने बारे में लोगों को सुना पाऊँ, लोग हमारी कहानी को सुनकर के मोटिवेट हों, जहाँ भी मैं पहुंचूं वहाँ पर प्रतिष्ठी मतलब कि प्रतिष्ठा हो समाज में, हर एक व्यक्ति हमें अपने मतलब कि अपने से संबंध बनाने के लिए बेताब रहे। आप चौथे जो आकांक्षाएँ होती है, आत्मसम्मान होता है। अपना तो हर कोई कर लेता है, निश्चित तौर पे अपना तो हर कोई कर रहा है, ठीक है। अगर आप अपने जीवन में किसी भी एक सिंगल व्यक्ति का उपकार कर देते हैं तो निश्चित तौर पे आप भगवान सदृश हैं उसके लिए, है ना। लेकिन आत्मसम्मान जो होता है यही यही दिखाता है कि अपनी जरूरतें अब आपकी पूरी हो गई हैं। आत्मसम्मान पे जब आप पहुँचते हैं तो आप शायद यह इच्छा रखते हैं अपने अंदर, आप अपनी उपलब्धि को दूसरे को बताएँ, आप अपनी प्रतिष्ठा को समाज में स्थापित करा पाए, आप अपने अतीत के बारे में लोगों को सुना करके मोटिवेट कर पाए, आप जहाँ भी जाए वहाँ पे माहौल बन जाए। यह चौथी जरूरत होती है। चौथी जरूरतें आपकी तभी, देखिए कभी भी किसी भी एक जरूरत पर आप डायरेक्ट नहीं पहुँच सकते हैं, हर एक चीज बेसिक से आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। पहले आपको रोटी का जुगाड़ करना पड़ेगा तभी आप मकान बना पाएँगे, और जब आप मकान बना पाएँगे तभी आप जाकर के शादी वगैरह कर पाएँगे, संबंध बना पाएँगे, और जब ऐसा कर पाएँगे आपका सारी जरूरतें पूरी हो जाएँगी तभी आप आत्मसम्मान को प्राप्त करेंगे। ऐसे ही डायरेक्ट आपको कहीं पर जाएँगे आपके लिए काफिला नहीं बन जाएगा। काफिला बनाने के लिए पहले इन तीनों जरूरतों को पूरा करना पड़ेगा, तब जाकर के आप पचास गाड़ी के काफिले के साथ चल सकते हैं, ठीक है, ऐसा होता है। चौथे पर आपको आत्मसम्मान, आत्म प्रतिष्ठा मिलती है। जब व्यक्ति अपने जीवन में सब कुछ प्राप्त कर लेता है, हो सकता है कि आत्मसम्मान में, आत्मसम्मान को प्राप्त करते करते व्यक्ति विधायक भी बन, बन सकता है ना, विधानसभा लड़ जाए और विधायक भी बन जाए, आत्मसम्मान में लोगों को, लोगों की सेवा करने लगे। लेकिन जब वो भी जरूरतें पूरी हो जाती है तो एक समय ऐसा आता है जब हमें आत्म अनुभूति करने की जरूरत होती है, जब हमें आत्मसिद्धि की कामना होती है। मित्रों तब हमें समझ में आता है हमने तो सब कुछ कर लिया, बेटों की शादी हो गई, पोते पोतियों की शादी हो गई, उसके बाद हम जो है अपने अंतिम जीवन के अंतिम पड़ाव पर हैं, तब हमें महसूस होता है कि चलो अब हम अपने आप को जान लेते हैं। आज तक हमने क्या किया, आज तक हमने जो है जीवन में केवल दौड़ा दौड़ भाग किया और अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए प्रयास किया। लेकिन जो अंतिम पड़ाव होता है जीवन का, उसमें अगर आपने इन चारों स्थितियों में आपने बेहतर कार्य किया है, इन चारों समय में आपने अपने समय को बेहतरीन तरीके से प्रयोग किया है, तभी आप आत्मसिद्धि की कामना कर सकते हैं। नहीं तो मैंने सत्तर साल के व्यक्ति को भी अपने लड़कों को खिलाते देखा है, अपने लड़कों को खिलाते देखा है सत्तर साल के व्यक्ति को, क्योंकि उन्होंने अपने उस प्रोपेगेंडा को, अपने उस समय की जो उनकी जरूरतें थी, जो उस समय उनका मोटिवेशन था अपने बच्चों को भविष्य को सजाने संवारने और बनाने का, उस समय उन्होंने उन पर ध्यान नहीं दिया। कहीं ना कहीं बहुत पीछे रहे। उनको आत्म अनुभूति की जरूरत ही नहीं, मतलब आत्म अनुभूति वो कर ही नहीं पाए। अभी तक तो बिजी है अपने बच्चे में, अपने पोते पोतियों में, तो कहां कर पाएंगे। वो जरूरत यहां पर होती है, जब आप अपने इन चारों जरूरतों को पूरा कर लेते हैं तब जाकर के आप अकेले बैठ करके दो घंटा प्रभु के लिए समय दे सकते हैं। नहीं तो आपका समय देने का मन ही नहीं करेगा भाई। आपके दिमाग में तो चल रहा है लड़का खाना खाया कि नहीं खाया, है ना, तो आपके दिमाग में तो चल रहा होगा। आत्म अनुभूति बहुत रेयर केस में, हम कहते हैं हजार में एक व्यक्ति करने के लायक होता है, वो भी नहीं कर पाता है, क्योंकि वर्तमान के समय आप जान रहे हैं कोई व्यक्ति किसी कभी कभी किसी की इच्छाएं समाप्त होती है, नहीं समाप्त होती है। पचहत्तर साल का आदमी प्रधानमंत्री बनने के लिए तैयार रहता है भाई। आप जानते हैं अटल बिहारी वाजपेयी साहब के बारे में। अटल बिहारी वाजपेयी साहब जब पचहत्तर साल के पहली बार प्रधानमंत्री हुए थे तो उन्होंने कहा कि आज मैं जवान हुआ हूं, आज मैं जवान हुआ हूं। उनकी आत्मसिद्धि कब हुई? उनकी आत्मसिद्धि तब हुई जब उनके पैर पैर से एकदम खत्म हो गए, राजनीति से संन्यास ले लिए, तब जाकर के उन्हें आत्मसिद्धि की भावना आई। कभी किसी की जरूरतें नहीं पूरी होती हैं। यही है आत्म अनुभूति, आत्मसिद्धि बहुत कम ही लोग कर पाते हैं। इसमें अपने आप को समझने का प्रयास किया जाता है कि मैंने इस धरा पर क्यों जन्म लिया था और आखिरकार हमें जाना कहां है, है ना। आपने जीवन में बहुत इधर उधर कार्य किया है, चोरी किया, डकैती किया, छिनैती किया, पता नहीं कितने कितने गलत कर्म किए हैं, पता नहीं कितने सही कर्म किए हैं। आपने जो कुछ किया उसे अब रियलाइज करने की जरूरत होती है कि यार किया क्यों मैंने, है ना, करने की क्या आवश्यकता थी इन सब चीजों को। जाना जब अपनी मंजिल पर ही है, फाइनली तो वहां ही जाना है। नैतिकता की बात करते हैं, रचनात्मकता की बात करते हैं, मौलिकता की बात करते हैं। अब यहाँ पर जो है व्यक्ति अपने आप को समझ जाता है और अपने अंतिम पड़ाव को प्राप्त कर लेता है। और इस तरीके से अब्राहम मैस्लो ने अपने पांचों आवश्यकताओं के बारे में बताया है। ये सभी जो आवश्यकताएं हैं क्रम वाइज चलती है, कभी भी कोई आवश्यकता आपको तुरंत नहीं प्राप्त हो सकती है। पहली आवश्यकता को पूरा करेंगे तो दूसरी आवश्यकता पर पहुंचेंगे, दूसरी आवश्यकता को पूरा करेंगे, तीसरी आवश्यकता को पहुंचेंगे। तो इन जरूरतों को पूरा जो व्यक्ति क्रम वाइज पूरा करता है वो बहुत आगे जाता है। निश्चित तौर पे मैंने इसमें ज़्यादा बातें कर दिया है तो आपको उन चीज़ों को समझने की जरूरत नहीं है। बस यही समझिए कि इनके सिद्धांत को जहां भी आवश्यकता शब्द आए अब्राहम मैस्लो का सिद्धांत कहेगा। पदानुक्रम की बात आए मैस्लो साहब होंगे। पदानुक्रमित आवश्यकता, मांग आपूर्ति आवश्यकता, नाभिकीय आवश्यकता, मानवतावादी आवश्यकता या आवश्यकता का सिद्धांत मैस्लो साहब का है। कनाडा का, अमेरिका के निवासी थे। इन्होंने मोटिवेशन, इनका जो सिद्धांत है मोटिवेशन का सिद्धांत कहा जाता है। पांच प्रकार की आवश्यकताएं बताई, शारीरिक शारीरिक आवश्यकता, सुरक्षा की आवश्यकता, सामाजिक संबंध बनाने की आवश्यकता, आत्मसम्मान की आवश्यकता और आत्म अनुभूति या आत्मसिद्धि की आवश्यकता। ये पांच प्रकार की इन्होंने आवश्यकताएं बताई। पहली, दूसरी और तीसरी आवश्यकता को इन्होंने निम्न स्तर नाम दिया। क्यों निम्न स्तर नाम दिया? क्योंकि शारीरिक जरूरत हर कोई पूरा कर लेता है, सुरक्षा की जरूरत नौकरी के लिए हर कोई परेशान है, नहीं नौकरी पाएगा तो भाई बिजनेस वगैरह करेगा, और खाएगा तो मकान तो जरूर बनाएगा जीवन में रहने के लिए, है ना। और तीसरी आवश्यकता शादी, शादी शादी हुआ, दोस्त हुआ, मित्र हुआ, ये तो हर कोई प्राप्त कर लेता है भाई, है ना। इसलिए इसलिए इसे निम्न स्तर की आवश्यकता कहा गया, क्योंकि यह हर कोई प्राप्त कर लेता है, लेकिन जो चौथे और पांचवें स्तर की आवश्यकता है यह बहुत ही कम लोग प्राप्त कर पाते हैं। सौ में से एक व्यक्ति आत्मसम्मान को प्राप्त करता है, समाज में प्रतिष्ठा को प्राप्त करता है, नहीं तो आपके पास पैसे होते हुए भी आपके पास कुत्ते नहीं सूंघते हैं, है ना। ये आत्मसम्मान एक अलग बात होती है। और पांचवें पर आत्मसिद्धि तो रेयर केस में हजार में एक व्यक्ति प्राप्त कर ले जाए, वह भी बड़ी बात होती है। इसी वजह से चौथी और पांचवी आवश्यकता को जो है उच्च स्तर की आवश्यकता बताया गया और पहली, दूसरी, तीसरी को निम्न स्तर की आवश्यकता बताया गया। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आ रही होंगी। अगर यह श्रृंखला आपको पसंद आ रही है जो मैं सीडीपी की चला रहा हूं, तो निश्चित तौर पे आप सभी से गुजारिश करता हूं कि आप सभी लोग वीडियो को शेयर किया करिए और चैनल पे पहली बार आते हैं सब्सक्राइब किया करिए। संख्या बल अधिक रहेगा तो निश्चित तौर पर मैं मजबूत होऊंगा और जब मैं मजबूत होऊंगा तो आपकी बातें दूर तक मैं पहुंचाने का प्रयास करूंगा। निश्चित तौर पर अगर आप 21 बैच के हैं, आप 22 बैच के हैं, यकीन मानिए आपके लिए मैं अनवरत प्रयास कर रहा हूं कि आप सभी लोग शिक्षक भर्ती में अपना स्थान बना पाए, क्योंकि आप भी मेहनत कर रहे हैं तो केवल और केवल नौकरी के लिए ही मेहनत कर रहे हैं, नहीं तो आपकी आवश्यकता है ना सरकारी नौकरी, आपकी आवश्यकता है ना प्राथमिक शिक्षक में टीचर बनना, तभी ना आकर के वीडियो देख रहे हैं, नहीं तो क्या आवश्यकता थी, है ना। आवश्यकताओं को पूरा करिए, मोटिवेशन अपना बना के रखिए, लगातार प्रयास करिए, माता-पिता के सपनों को साकार करिए। निश्चित तौर पे जीवन में कुछ नहीं है, यही सारी चीज़ें करनी है, हर कोई व्यक्ति यही प्राप्त कर रहा है। बेहतर करिए, आत्मसम्मान की प्राप्ति करिए और उसके बाद कामना करता हूं कि जितने भी लोग हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वे सभी अपने जीवन में आत्मसिद्धि की जो प्रेरणा है वो प्राप्त करें, आत्मसिद्धि का स्तर प्राप्त करें, आत्मानुभूति को प्राप्त करें, जीवन में उन्हें किसी प्रकार की कोई कमी न रहे। लगातार प्रयास करिए, बेहतर करिए। आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस न घबराई अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। प्रयास करिए बेहतर करने के लिए। आज अगर संघर्ष की काली रात है तो निश्चित तौर पे आने वाला समय सफलता का सूर्योदय होगा, ये निश्चित है। हो सकता है कुछ देर लगे, लेकिन निश्चित है कि आप अपने जीवन में बहुत आगे होंगे अगर आपने प्रयास ईमानदारी से किया है तो। अगर प्रयास आपने ईमानदारी से किया है तो कभी प्रयास आपका निरर्थक नहीं जाने वाला है, इस बात की गारंटी मैं ले लेता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय। भारत।